अस्सलामुअलैकुम, good morning friends, welcome to my YouTube channel. और कैसे हैं आप सभी? इंशाल्लाह आप सभी खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सभी को सेहतमंद रखे, आप सभी अपने अपने घरों में अपनी अपनी फैमिली के साथ खुश रहें, आबाद रहें। और जो बे औलाद हैं अल्लाह ताला उन सभी को नेक औलाद से नवाजे, आमीन सुम्मा आमीन। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से यही कहूँगी कि वीडियो को आप लोगों को फुल वॉच करना है, स्किप करके बिल्कुल भी नहीं देखना है। और जो मेरे चैनल पर नए हैं उनसे मैं यही कहूँगी कि आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। तो आज नहाने के बाद बहुत दिनों बाद मैंने अपना ये डिवाइडर वाला जो ड्रेस है वो पहना है <laughs> और सच में बहुत दिनों बाद पहना है। ये ड्रेस अलमारी में बस नीचे ही रह गया था। <laughs> कई कपड़े हमारे ऐसे रहते हैं जो नीचे रह जाते हैं, फिर हमारी नज़र नहीं जाती है। तो आज इस पर नज़र गई कि चलो बहुत दिनों बाद पहन रहे हैं, निकाल लेते हैं इसको। और ये जो ड्रेस है मेरे हस्बैंड ने अपनी पसंद से दिलाया था, उस टाइम मैंने आप लोगों के साथ शेयर भी किया था और माशाल्लाह बहुत अच्छा लगता है, मेरा भी ये फेवरेट है। तो अभी न्यूज़पेपर पढ़ लेते हैं थोड़ा सा। और जैसे कि वेडनेसडे है, वेडनेसडे वाले दिन का vlog है ये मेरा। तो वेडनेसडे वाले दिन मधुरिमा वाला जो पेज आता है वो मुझे बहुत अच्छा लगता है कि उसमें, क्योंकि उसमें लेडीज़ के हिसाब से बहुत अच्छी अच्छी टिप्स आती हैं <laughs> हेल्थ को लेकर, हमारी स्किन को लेकर, और काफ़ी अच्छी अच्छी रेसिपी आती है। तो अगर मुझे उस दिन टाइम नहीं मिल पाता ना तो उस पेज को उठाकर मैं अलग रख देती हूँ। जैसे रात को टाइम मिला तो रात में पढ़ लिया, लेकिन पढ़ती ज़रूर हूँ। और ज़्यादातर लेडीज़ का फेवरेट होता है मधुरिमा वाला पेज। <laughs> तो अब मैं इधर आ गई हूँ अंदर वाले रूम में, और आज मुझे बेडशीट भी चेंज करनी थी तो दूसरी बेडशीट मैंने बिछा दी है। और ये देखिए बेडशीट भी मेरी ड्रेस में मैच कर रही है, कर रही है ना, इसकी डिज़ाइन कितनी प्यारी है। इस पर आपको तीन कलर के सर्किल दिखाई देंगे, ब्लैक भी है, रेड भी है और वाइट सर्किल भी है इसके ऊपर। तो आप लोग मुझे ज़रूर बताइएगा कि बेडशीट कैसी लग रही है। <laughs>
आजकल हम अपने हेयर में डेंड्रफ को लेकर काफ़ी परेशान रहते हैं और डेंड्रफ की जो प्रॉब्लम है वो अब एक आम प्रॉब्लम हो गई है। तो मेरे बालों में भी डेंड्रफ हो गई थी और मैंने डेंड्रफ से छुटकारा पाने के लिए एक बहुत ही अच्छा हेयर मास्क मंगाया है और ये हेयर मास्क है Mamaearth का। और जैसे कि काफ़ी टाइम से मैं Mamaearth के प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ और आप लोगों के साथ मैंने शेयर भी किए हैं। Mamaearth एक indian ब्रांड है, इसके जो भी प्रोडक्ट्स रहते हैं वो सभी केमिकल फ्री रहते हैं, इनमें किसी भी तरीके के कोई हार्मफुल केमिकल नहीं होते हैं। तो चलिए मैं दिखाती हूँ मैंने कौन सा मास्क मंगाया है। तो ये देखिए, ये है Mamaearth tea tree hair mask with tea tree, argan and lemon oil. तो काफी अच्छा हेयर मास्क है ये और इससे हमारी डेंड्रफ काफी हद तक दूर हो जाएगी। ये डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड है, पैराबिन एंड सिलिकॉन फ्री है। तो पहले मैं आप लोगों को इसका टेक्सचर दिखाऊंगी और उसके बाद मैं दिखाऊंगी कि हमें किस तरीके से अपने हेयर में इस मास्क को अप्लाई करना है।
टी ट्री हेयर मास्क कुछ इस तरीके की पैकिंग के साथ आता है। अब मैं आप लोगों को इसका टेक्सचर दिखा देती हूँ। इसका जो टेक्सचर होता है बड़ा क्रीमी होता है। हमें अपनी फिंगर टिप्स से अपने हेयर में इसे अप्लाई करना है और 10 से 15 मिनट तक लगे रहने देना है और उसके बाद हमें हमारे हेयर वॉश कर लेना है। और इसके जो खास इंग्रेडिएंट्स हैं मैं आपको बता देती हूँ। इसमें टी ट्री है, आर्गन है एंड लेमन ऑयल है। टी ट्री ऑयल डेंड्रफ को हटाने में हेल्प करता है और आर्गन ऑयल बालों में नरिशमेंट प्रोवाइड कराता है, ड्राइनेस को हटाकर मॉइस्चराइज करता है स्कैल्प को।
और इसके जो दूसरे इंग्रेडिएंट्स हैं, जैसे इसमें लेमन एसेंशियल ऑयल है, रोज़मिनी एसेंशियल ऑयल है, आर्गन ऑयल है, कोकोनट ऑयल है। Mamaearth के सभी प्रोडक्ट प्लास्टिक पॉजिटिव होते हैं। Mamaearth ऑनियन हेयर मास्क का टेक्सचर कुछ इस तरीके का होता है। इसके खास इंग्रेडिएंट्स हैं onion oil, organic bamboo vinegar. ये हमारे हेयर फॉल को कंट्रोल करता है। इसका खास इंग्रेडिएंट्स जैसे कि ऑनियन ऑयल है, पॉल्यूशन की वजह से या हार्श वेदर की वजह से हमारे हेयर की जो नेचुरल न्यूट्रिशन है वो लॉस हो जाती है। ऑनियन ऑयल हमारी इसी न्यूट्रिशन को रिस्टोर करता है, हमारे हेयर, हमारे स्कैल्प को कूलिंग प्रोवाइड कराता है, हमारे हेयर में जो इचीनेस होती है उसे रिड्यूस करता है। अगर आप Mamaearth का कोई प्रोडक्ट खरीदते हैं तो इसका मतलब है कि आप एक पेड़ उगा रहे हैं और आप भी कहीं ना कहीं एनवायरनमेंट को शुद्ध करने में अपना सपोर्ट कर रहे हैं।
अगर आप भी इन दोनों में से कोई भी हेयर मास्क परचेज करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे रखा है, वहां पर जाकर आप इन्हें परचेज कर सकते हैं। इसके अलावा आप इन्हें Amazon, Nykaa, Purplle से भी परचेज कर सकते हैं और Mamaearth की ऑफिशियल वेबसाइट पर तो ये अवेलेबल है ही सही। साथ ही Mamaearth ने अभी अपनी न्यू ऐप लॉन्च की है, वहां पर भी जाकर आप इसे परचेज कर सकते हैं। और एक और अच्छी बात यह है कि अगर आप मेरे दिए गए कूपन कोड से इसे परचेज करते हैं तो आपको मिलेगा 20% डिस्काउंट। तो स्क्रीन पर चल रहा मेरा कूपन कोड है RAJASTHANI2022, वहां पर भी जाकर आप इन्हें परचेज कर सकते हैं।
अभी जो धनिया मैंने पिसवाया था वो तो बस ख़त्म होने वाला है, थोड़ा सा ही धनिया बचा है। तो मैंने सोचा कि चलो ये थोड़ा सा खड़ा धनिया है तो इनसे कह दूँ ये चक्की पे डाले आएंगे। तो ये कहने लगे कि वो चक्की वाले भैया इतना सा धनिया नहीं पीसेंगे, मना कर देंगे। तो मैंने सोचा कोई बात नहीं, मैं ही पीस लेती हूँ, चलो मिक्सी में थोड़ा सा धनिया ही तो है, पिस जाएगा, जैसे भी पिसेगा, थोड़ा सा मोटा पिसेगा तो उसे छान लेंगे बाद में। तो फिर फिर ये कहने लगे कि चलो मैं मार्केट का धनिया ले आता हूँ पैकेट वाला। तो मैंने कहा ना बाबा ना, मुझे नहीं चाहिए पैकेट वाला धनिया, क्योंकि देखिए बहुत मिलावट करते हैं बाज़ार में, तो हर चीज़ में मिलावट होती है। और ये जो धनिया होता है बिल्कुल प्योर होता है और मेरी आदत ही नहीं है फिर मैं मार्केट का धनिया यूज़ करूँ बिल्कुल भी। तो ये देखिए थोड़ा सा मोटा मोटा सा पिसा है, तो इसमें लकड़ियाँ वगैरह भी रहती है ना बारीक बारीक सी, तो चलो मैंने छान लिया, कोई बात नहीं। अब ये छना हुआ है ना, इसको एक बार और ग्राइंड कर लूँगी तो अच्छा बारीक हो जाएगा थोड़ा सा धनिया। बच्चा रहा ना, घर का धनिया हो गया है। तो ये देखिए <laughs> पूरा धनिया, और ये धनिया रमज़ानों के बाद तक मेरे काम आता रहेगा, नहीं तो मार्केट से ले आते तो मुझे तो बिल्कुल भी पसंद नहीं आता फिर मार्केट का धनिया। और बहुत ही अच्छी महक आ रही है। <laughs> मार्केट के धनिया में कहाँ आती है इतनी अच्छी खुशबू, बिल्कुल भी नहीं आती। जब हम घर पर धनिया तैयार करते हैं या फिर चक्की पर पिसवाते हैं ना, तो उसमें बहुत ही अच्छी सी खुशबू आती है, बहुत ही बढ़िया। क्योंकि मार्केट का जो धनिया रहता है वो मिलावटी रहता है एकदम से, पता नहीं क्या क्या मिला देते हैं उसके अंदर। और फेनी भी मंगाई थी मैंने मेरे हस्बैंड से, तो ये फेनी लेकर आए हैं। और रमज़ान, पहले रमज़ान वाले दिन से ही मैं कह रही हूँ इनसे कि फेनी लेकर आओ, फेनी लेकर आओ, तो ये कह रहे हैं अभी मिल ही नहीं रही मार्केट में, देखते हैं थोड़ा लेट आएगी। तो बस अब जाकर मिली है तो ये लेकर आ गए। <laughs> और फेनी बहुत अच्छी लगती है, सहरी के टाइम खा लो आप। फे, फेनी भी देखिए दो तरीके की होती है, एक तो मीठी वाली होती है और एक फीकी वाली होती है। तो ये जो है वो फीकी वाली है। खैर कोई बात नहीं, दूध में चीनी डालो और फिर फेनी डालो और फिर खाओ, अच्छी लगती है।
और ये सेवइयों से ज़्यादा अच्छी लगती है। बस अब मैं नीचे आ गई हूँ। नीचे आकर पहले मैंने नमाज़ पढ़ी ज़ोहर की और उसके बाद अब मैं कुरान पढ़ रही हूँ और उसके बाद फिर मैं करूँगी इफ्तारी की तैयारी। अब इसे करनी पड़ती है जब जाकर हो पाती है, धीरे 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 धीरे। बीच में नमाज़ का भी टाइम रहता है, कुरान का भी टाइम रहता है। एक कमेंट आया था कि saina जी आप ट्रे ले लें और ट्रे में रखकर प्लेट्स और कटोरियाँ सब दस्तरखान पर सेट कर दें। लेकिन देखिए ट्रे की बात कर रहे हो आप, ट्रे मेरे यहाँ एक एक नहीं, चार चार पाँच पाँच ट्रे हैं। लेकिन अभी मेरा किचन आप लोगों को पता है ना पूरी तरीके से डिस्टर्ब हो रहा है, सब सामान इधर उधर बिखरा पड़ा है और बहुत सारे सामान मैं ऊपर लेकर आ गई हूँ। अब मेरे समझ में नहीं आ रहा वो सब सामान <laughs> कैसे नीचे जाएगा। जब मैं अपनी मॉड्यूलर किचन में सारा सामान शिफ्ट करूँगी ना तो उस टाइम देखना पसीने आ जाएंगे, क्योंकि बहुत सामान ऊपर है। अब ट्रे तो है, अब ट्रे भी लेकर आओ और दूसरे सामान भी लेकर आ जाओ तो सामान बहुत सारे हो जाते हैं। और एक कमेंट फ्रिज को लेकर भी आया था कि आप फ्रिज भी ऊपर लेकर आ जाओ। अब देखिए सामान तो सब आ जाएंगे ऊपर, लेकिन फिर ऊपर नीचे करने में आप लोगों को पता है ना बहुत मेहनत करनी पड़ती है हमको, और वो सब पॉसिबल नहीं हो पाता। तो मैंने सोचा थोड़े दिन की बात है, एडजस्ट कर लेंगे, और क्या है, <laughs> करना पड़ता है एडजस्ट। यहाँ पर मैं बना रही हूँ चिकन मलाई टिक्का, उसकी तैयारी कर रही हूँ। उसके लिए मैंने दो टेबल स्पून दही लिया है और उसमें डाल देते हैं हम दो टीस्पून भरकर मलाई, फ्रेश मलाई है। और इसके अलावा अदरक, लहसुन और ये हरी मिर्ची का पेस्ट है, उसमें दो तीन हरी मिर्चियाँ मैंने डाल ली थी। और यहाँ पर डाल देते हैं हम छोटा चम्मच भरकर जीरा पाउडर, थोड़ा सा हम डालेंगे काली मिर्च का पाउडर, बस, और कुछ मसाले नहीं जाएंगे, नमक और जाएगा इसके अंदर। और उसके बाद अच्छे से हम इसको फेंट लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेना है। और चिकन के जो पीस हैं उस पर मैंने कट पहले ही लगा दिए थे और उसके बाद बस हमें इसको अच्छे से कोट करना है, कोटिंग करनी है इसकी बढ़िया से। और इसको हम मैरिनेट होने के लिए छोड़ देंगे एक घंटा, एक डेढ़ घंटे के लिए। बस लास्ट में जब इफ्तार का टाइम हो ना उस टाइम बनाना है, मतलब फ्राई करना है। और इधर मैं तैयारी कर लेती हूँ पोटैटो चीज़ बॉल्स की। तो इसके लिए मैंने पाँच आलू उबाले हैं, इन आलू को हम कद्दूकस कर लेते हैं अच्छे से। और कद्दूकस करने के बाद फिर इसमें भी कुछ मसाले जाएंगे, वो भी मैं आप लोगों को बता देती हूँ क्या क्या हमें इसके अंदर ऐड करना है। तो इसमें हम डालेंगे एक टेबल स्पून भरकर कॉर्नफ्लोर और उसके बाद फिर हम इसमें डालेंगे नमक और थोड़ा सा हम जीरा पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा हम डालेंगे इसमें काली मिर्च पाउडर और रेड चिली फ्लेक्स थोड़े से, और ऊपर से थोड़ा सा हरा धनिया। बस इसके बाद फिर हम इसे रख देंगे थोड़ी देर के लिए और बाद में फिर हम इसकी तैयार करेंगे पोटैटो चीज़ बॉल्स। तो ये बहुत अच्छी बनकर तैयार होती है, जैसे कि इसमें चीज़ भी रहती है और ये बच्चों के लिए बहुत अच्छी है, मतलब जैसे आप बच्चों के लंच बॉक्स में भी रख सकते हैं। और सबसे अच्छी बात, आप इसे इफ्तारी में भी बना सकते हैं क्योंकि ये बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। बहुत अच्छी रेसिपी है, आप लोग ज़रूर बनाइएगा। तो ये देखिए इस तरीके से इसे थोड़ी देर के लिए रख दें तो ये अच्छे से सेट हो जाती है, हाथों में चिपकती भी नहीं है। इसके बाद फिर यहाँ पर मैंने एक अंडा घोला था पहले और एक अंडा मैंने बाद में इसमें और मिक्स किया था, मतलब दो अंडे मैंने घोले हैं। और इस अंडे के अंदर हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा हम काली मिर्च पाउडर डाल देंगे और यहाँ पर थोड़े से ब्रेड क्रम्स लिए हैं मैंने। तो अब हम इसकी बॉल्स तैयार करेंगे। तो जो हमने आलू की स्टफिंग बनाई है उसकी हमें बॉल्स बना के तैयार करनी है। और बॉल्स बनाने के बाद यहाँ पर ये देखिए मैंने चीज़ लिया है, तो ये जो चीज़ है इसके चार पीस कर दूँगी और एक पीस एक बॉल के अंदर हमें रखना है और बॉल को हमें बंद कर देना है, अच्छे से पैक कर देना है। और सबसे पहले हमें अंडे का जो घोल है उसमें डिप करना है और उसके बाद फिर ब्रेड क्रम्स लपेटना है। और इस तरीके से आप इसको फ्रिज करके भी रख सकते हैं, फ्रिज में भी रख सकते हैं, जब मर्जी हो जब बना लें। तो अभी मैं ऐसे ही करूँगी, फ्रिज में रख दूँगी और जब अफ्तार का टाइम होगा उस टाइम इन्हें फ्राई करूँगी। अब मैं बर्थडे विश कर देती हूँ, जैसे कि आज चौदह अप्रैल है, आज आसिफ़ा खान जी का बर्थडे है। तो आसिफ़ा खान जी आपको मेरी तरफ से यौम पैदाइश की बहुत बहुत मुबारकबाद। अल्लाह ताला आपको ढेर सारी खुशियाँ दे, कामयाबी आपके कदम चूमे, आपकी ज़िंदगी में कभी भी कोई भी गम ना आए, आपकी सुबह कामयाबी भरी हो और रातें मुरादों भरी हो। और अभी जब मैं देखिए पलंग पर बेडशीट बिछा रही थी तो उस टाइम की बात है, तभी मुझे याद आया कि मैंने आपसे अपने एक ब्लॉग में जब थ्री डी डिज़ाइन वाली बेडशीट बिछाई थी तब पूछा था ना कि बेडशीट कैसी लग रही है। और मेरी आदत है कि जब भी मैं पलंग पर नई बेडशीट बिछाती हूँ तो मैं आप लोगों से ज़रूर पूछती हूँ। तो उस टाइम भी पूछा था, तब ज़्यादातर लोगों ने यही कहा कि अच्छी लग रही है और आज भी वैसे यही पूछा है मैंने आप लोगों से। पर एक कमेंट ऐसा आया था कि बेडशीट तो अच्छी है पर जो बेड है वो आपका काफ़ी पुराना है। देखिए बेड भले ही पुराना हो पर बेडशीट बिछाने के बाद हमारे जो बेड है बेड पर चार चांद लग जाते हैं, बेड बहुत अच्छा लगने लगता है। और जैसा कि उन्होंने कहा कि बेड पुराना है, तो जी बेड मेरे दहेज का है और बीस साल पुराना है। बीस साल पहले जिस तरीके के बेड चलते थे पापा ने ठीक वैसा ही बेड दिया। उस टाइम के हिसाब से काफ़ी लेटेस्ट था ये, पर बीस साल बाद देखिए पैटर्न काफ़ी कुछ चेंज हो जाता है, काफ़ी चीज़ें बदल जाती हैं, आपको तो पता है। और मुझे ये बहुत प्यारा है। वैसे तो देखिए अपने दहेज की हर चीज़ के साथ हर लड़की के इमोशंस जुड़े होते हैं और दहेज की हर चीज़ को हर लड़की संभाल कर रखती है। और जब तक हमारे दहेज में दी गई चीज़ें सही सलामत रहती हैं, अच्छे से काम करती हैं, तो हमारी उन्हें फेंकने की या फिर किसी को देने की कोई इच्छा नहीं होती, बिल्कुल भी नहीं होती। हर माँ बाप ही अपनी हैसियत के हिसाब से अपनी लड़की को दहेज देते हैं। और Mere Papa ने मुझे दहेज में जो दिया उनमें से कई चीज़ें मेरे अभी भी काम आ रही हैं और उन्हें मैं कैसे रिजेक्ट कर दूं, नहीं कर सकती, क्योंकि मेरी हर चीज़ के साथ मेरे इमोशंस जुड़े हुए हैं। और फिर जिस बेड के लिए कहा गया है कि ये पुराना हो गया है, मुझे अभी तक याद है इस बेड को लेकर पापा ने जो फर्नीचर बनाने वाले थे ना उनसे काफ़ी बहस की थी। और वैसे तो मेरा जो फर्नीचर है पापा की पसंद का है, लेकिन पापा मुझे दिखाने भी ले गए थे बेड और मेरी जो ड्रेसिंग टेबल है दोनों मैंने देखी थी और मुझे भी बहुत पसंद आई थी कि पापा बहुत अच्छी लग रही हैं। दोनों के डिज़ाइन मुझे अच्छे लगे। बहुत अरमानों से पापा ने ये बेड बनवाया था और अभी इस बेड का देखिए कुछ भी नहीं बिगड़ा है, तो मैं क्यों चेंज करूं। और फिर ये Mere Papa ki nishani है, Mere Papa ने जो जो भी मुझे दहेज में दिया है, देखिए ये एक तरीके से मेरे लिए उनकी आखिरी निशानी है। तो इसको तो देखिए मैं किसी भी तरीके से नहीं छोड़ सकती। और हमारे दहेज का सामान देखिए एक ना एक दिन सब पुराने हो ही जाते हैं, सबके साथ होता है और लेटेस्ट डिज़ाइन चलने लगती है। लेकिन इसका मतलब ये थोड़ी ही है कि हम सारे सामान को रिजेक्ट करके दूसरे सामान लाएं। जब तक चल रहे हैं ना तब तक तो चलाएं ना। और फिर मेरी आदत देखिए दूसरे लोगों की तरह शोबाजी करने की बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं सोचती मैं। देखिए अल्लाह ताला ने हमें पैसा दिया है तो पैसा दिया है तो उस पैसे को हम हिसाब किताब से खर्च करें ना, सोच समझ कर खर्च करें, ज़रूरत के हिसाब से खर्च करें। उसको कुछ पैसे को हमें सेव कर कर भी रखना चाहिए। ऐसा नहीं है कि हम शोबाजी के चक्कर में अपने पैसे ही खर्च कर दें दुनिया को दिखाने के लिए। तो दिखावा मेरे अंदर बिल्कुल भी नहीं है, अल्लाह जानता है, आप लोग भी जानते हो। तो आपसे बातें करते करते यहाँ पर देखिए मेरी पोटैटो चीज़ बॉल्स बिल्कुल तैयार हो चुकी हैं और मैंने जो मलाई चिकन टिक्का बनाया था वो भी बिल्कुल रेडी है, फ्राई हो चुका है। और देखिए अंदर से चीज़ आपने देखा ना कितने अच्छे से दिखाई दे रहा है, चीज़ मेल्ट हो चुका है और दस्तरखान भी लग चुका है। आ जाइए आप लोग भी हम लोगों के साथ रोज़ा अफ्तार कर लीजिए। और अब मैं ले लेती हूँ कुछ वीवर्स के नाम जिन्होंने दुआएं कराई हैं। मनीषा यादव, खान जुनैद, अफसा सऊद, मीनाल ऑफिशियल, सुमैया गुल, सलमान चौहान, संजीदा बानो, रानी खान, नौशीन खान, सैला व्लॉग्स, अजान खान, सिमरन की रसोई, हिना करीम, रेहान शैफ़ी, हया वसीम, उम्मे अमान, हमरीन अर्शजी, आसू खान, ओवेश खान, मोहम्मद आदिल, फरीन सैफ़ी, अर्चना शर्मा, माई व्लॉग्स, जुल्फ़ा खान, तैयबा खातून, आसरा खान, उसामा हसन, तवासम, फसिया सुल्ताना, अहमद आफताब। तो जी आप सभी लोगों के लिए मैं अल्लाह ताला से अपनी हर नमाज़ में दुआ करूँगी कि आप लोगों की जो भी परेशानियाँ हैं अल्लाह ताला उन परेशानियों को जल्द से जल्द दूर करे। अल्लाह ताला जी सबको अपने हिफ्ज़ मान में रखे, सबकी जायज़ तमन्नाएँ पूरी करे। और आज की मेरी दोनों रेसिपी में से आपको कौन सी रेसिपी अच्छी लगी आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और कभी-कभी मैं भूल जाती हूँ तो भी आप याद रखा करिए कि हमें बताना है कौन सी रेसिपी अच्छी लगी। और हाँ, <laughs> इफ्तारी में आप ज़रूर बनाया करें, ठीक है। तो अभी यहाँ पर रिदा कपड़े लेकर आई थी, ऊपर सूख रहे थे जो, तो वो कपड़े ऐसे ही रख दिए थे, तय नहीं बनाए थे, तो अभी बस तय बना रही है। और बस इसी के साथ आज के इस वीडियो का मैं यहीं पर एंड करती हूँ। आप सभी अपना और अपनी पूरी फैमिली का बहुत बहुत ख्याल रखिएगा, हम सभी को दुआओं में याद रखिएगा। आप लोगों से मिलती हूँ फिर से मेरे एक नए अच्छे से वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।